भारत टीवी के इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं येलो ग्रीन। सोच बदलो, कुछ अच्छा ट्राई करो।
वरुण जी क्या कहेंगे, कल से जैसे मंदिर के कपाट खुलने हैं तो क्या आप लोगों ने सावधानी बरतने के लिए क्या कहेंगे?
देखिए, जैसे कि आजकल का माहौल हमारे को आपको सबको पता है कि ये जो कोरोना नामी महामारी जो राक्षस के रूप में हमारी सर्वस्त मानव जाति के ऊपर जो हमला इसने बोला हुआ है, उसको देखते हुए हम लोगों ने विचार करा कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन इस छोटी जगह में करना आसान नहीं है। जो सरकार के द्वारा, स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा जो जारी गाइडलाइन है उनको फॉलो करने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जनता की भीड़ देखते हुए और छोटी जगह देखते हुए उसमें साथ ही साथ हमारे यहाँ जैसे बाहर भी पीडब्ल्यूडी की सारी तोड़फोड़ चल रही है, काम का हो रहा है और जगह बहुत कम है और इसका प्रसार इसमें वैसे भी हम आ, हम नहीं बोलते, आंकड़े बोल रहे हैं आज की तारीख में कि इसका क्या स्तर के ऊपर ये जाता जा रहा है और जो बहुत चिंताजनक है हमारे लिए भी और समाज के लिए।
जी। जी।
और समाज के प्रति जो हमारी आपकी सभी की जिम्मेदारी है, हमने अपनी जिम्मेदारी का निर्वाह करा। इसको जो हमने समझते, जो हम ये ठीक समझे कि जो भक्तों के स्वास्थ्य के लिए और समाज के लिए जो उचित है वो हमें कदम उठाना चाहिए। इसको सोचते हुए हमने ये निर्णय लिया जो कठिन तो बहुत है, लेकिन हमें क्या करें, भक्तों को समझना पड़ेगा कि अभी हमें भगवान से कुछ दूर और रहना है।
जी। तो मतलब मंदिर के कपाट नहीं खुलेंगे, मरघट वाला मंदिर अभी नहीं खुलने के विचार?
जी नहीं, मंदिर खुल रहा है, लेकिन मंदिर के अंदर जो दैनिक दिनचर्या, जो भगवान की पूजा अर्चना वो है, सुबह शाम की आरती वगैरह भोग वो सब चल रही है ऐसी की लेकिन भक्तों को अभी भगवान से कुछ दिन और दूर रहना पड़ेगा।
जी। सुबह शाम की, जी जी। क्योंकि आज हेल्थ मिनिस्ट्री से भी गाइडलाइंस आई हैं, तो क्या फॉलो कर पाएंगे?
आसान नहीं है, उसी के तो कारण से हम ये लोग कर पा रहे हैं ऐसे, जो हमारे को ये कठिन निर्णय लेना पड़ा।
क्या कहेंगे, ये लॉकडाउन के चलते भक्तजन भी परेशान हैं भगवान से मिलने के लिए।
लेकिन भगवान ने भी तो शायद ये हमला सब आपके सबके हित के लिए तो सोचा है कि हम लोग घरों में रहें, सुरक्षित रहें।
जी।
और आपके माध्यम से मैं सभी से यही प्रार्थना करूंगा, भगवान से प्रार्थना करते हुए कि आप घरों में रहें, सुरक्षित रहें और अपना ध्यान रखें, क्योंकि हम और आप सिर्फ अपने लिए नहीं जी रहे, हमारे आपके पीछे हमारे परिवार भी हैं।
गुरुजी क्या कहेंगे, कल से जैसे मंदिर खोलने के लिए ऑर्डर पास हो चुका है, आपका क्या कहना है?
सबसे पहले तो मैं भारत टीवी के माध्यम से बताना चाहूँगा कि एमएचए ने जो अपना गाइडलाइंस दिया है, बहुत सारे ऐसे मंदिर हैं जहाँ पर अभी इसका स्थान अभाव या तैयारियां नहीं हैं। जैसे कि हमारे मरघट वाले बाबा जी के महंत साहब ने अभी कहा, मैं इनकी बात का समर्थन करता हूं, क्योंकि जीवन यदि आपका होगा तो आप दर्शन बार-बार करेंगे, यदि आप इससे संक्रमित हो गए तो आप नहीं कर पाएंगे कुछ, क्योंकि आपके पीछे ना पूरा परिवार है।
और यहाँ बाबा के यहाँ ऐसा नहीं है कि आप कहेंगे कि मैं पंद्रह लोगों को, क्योंकि भक्त जब चलता है तो एक हुजूम चलता है और हुजूम को आप रोक नहीं पाएंगे। गाइडलाइन बार बार कह रहा है कि छः फीट का डिस्टेंस होना चाहिए और पॉसिबल नहीं है। सेंट्रलाइज स्थिति क्या है कि आप कितना करेंगे, इसलिए थोड़े दिन के लिए अभी रुकना है। और अभी आने वाले समय में जैसे कि आंकड़ा टीवी बता रहा है और ज्योतिष भी बताता है कि आने वाले टाइम में 14 जून से लेकर 14 जुलाई का जो पीरियड है वो बड़ा घमासान का होगा। प्राकृतिक आपदा, जनता आपदा, सरकारों में भी उथल पुथल होगा, क्योंकि भगवान अपने भक्तों की रक्षा करने के लिए किसी न किसी रूप में आते हैं। आप देखिए संसार में सबसे पहले भगवान का कपाट बंद हुआ है, संसार रूपी मंदिर का कपाट बंद हुआ है, ना कि भगवान का। भगवान की आराधना तो भक्त स्वयं कर रहे हैं, घर से, परिवार से, परिवार के साथ कर रहे हैं। परंतु कल जो मंदिर खुलने का बात है उसका मैं समर्थन करता हूं, क्योंकि भक्त अगर हमारे सुरक्षित रहेंगे तो भगवान को हम पुनः पुनः मनाते रहेंगे।
तो मतलब आप आह्वान करते हैं कि दिल्ली में ना खोले जाए मंदिर?
हाँ, मैं ये आह्वान करता हूं कि मंदिरों को थोड़ा सा अभी विलंब करें, थोड़ा सा आगे बढ़ाएं, तो मैं इसका समर्थन करता हूं कि आगे चल के कहें कि थोड़ा भी आंकड़े देख रहे हैं। जब हमारे यहाँ लॉकडाउन हुआ उस समय हमारे दो तीन सौ लोग थे, उस समय हमारे यहाँ लॉकडाउन हुआ।
जी। जी।
आज हमारे यहाँ हज़ारों में तब्दील हो रहा है, प्रतिदिन हम हज़ारों से भी पार जा रहे हैं। और जिसके कारण से दिल्ली सरकार, केंद्र सरकार, नेताजी नेतागिरी झाड़ रहे हैं, परंतु जनता की अंतःकरण की जो आवाज़ है, उनकी जो अंतःकरण की वेदना है, उसको समझने की समय चाहिए, क्योंकि भगवान समझा रहे हैं बार बार, कोई समझ नहीं रहा है। आज भी समझ जाएं, सद्बुद्धि आ जाए। भगवान हनुमान जी से ये प्रार्थना करता हूँ कि सबको सद्बुद्धि आ जाए और हमारे भक्तों की रक्षा होती रहे, क्योंकि भक्त की अगर रक्षा होगी तो भगवान होंगे और भगवान होंगे तो भक्त होंगे। इन्हीं आवाहनों के साथ में मैं महंत जी की बात को बार बार आवेदन करता हूँ और अनुमोदन करता हूँ कि ऐसा होना चाहिए।